डी सी आफिस गांदरबल के बाहर आज सलब हलब गूर्पों की जानिब से एक एतिजाजी प्रोग्राम किया गया जिसमें उन्होंने अपने मुतालबात को लेकर आवाज उठाईी मगर पुलीस ने उन्हें वहाँ पर एतिजाज करने से रोका आपको बताते चले कि 2004 में सरकार ने कश्मीर के उन नौजवानों के लिए सेलब हलब गूर्प तश्कील दिये थे जो कि नान एमपुलाई इंजिनरिंग शोबे से वाबस्ता हैं मगर कल सरकार ने ये हिदायत जारी की है कि इन गूर्पों को बंद किया जाए जिस पर आज ग कि इसके बगार बहुत सारे इंट्रेक्टर्स में इसमें वालो है वो नहीं चाहते हैं कि इनका 30 परसे रिजर्वे रहे ये कोटा रिजर्व रहे इस वेरी उनफॉर्चनेट मैं यहां गुरूप्स की मैं ग्रांदरबल की बात कर रहा हूं एक एक गुरूप में कम से कम एक गुरूप से तो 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 पांच-पांच मेंवर्स है ही मैं उसके साथ साथ उनके तीन-टीन सुपर्वाइजर इस फरमें हैं सुपर्वाइजर्स के साथ मेशिनरी और बहुत सारे इसमें इन्वालो है और आप देखे एक एक फरमे अगर दस-दस आदमी एंपलॉई है तो इस वक्त यहां गांदरबल में पंतालीज गुरूप है और पंतालीज गुरूप में देखे तो कितने वह जमा होते हैं कितने वह एंपलॉईस में है कैबनेट और है जो आडर नबर 14 L & E of 2017 का आडर निकला है वह 20 2017 में आडर निकला है यह इसमें अमेंडमेंट्स भी बहु कितना करूंग नहीं आछिक यह हमारे इस वखित हमको 2004 से स्कीम स्टार्ट हो गई है आज 2020 अख है, 2020 से 2004 से किया तक 16 साल के बाहे हैं कि आप किसी जगा है नहीं हो रहे है अब आप बस जेए कोई आप आजम?" ये बदकस्विती की बात नहीं है तो और क्या है अब मैं तमाम मुटबाना गुजारिश करता हूँ जितने भी हमारे डिस्रिक्स के हेड्स हैं डिस्रिक्स के मेंबर्स हैं सेलफ रूप मेंबर्स हैं उन में एक खाली इस वक्त यह टाइम है फिर जिसमें हम को आपस में बहुत स्थरूंग रहना है आपस में आपको एक तालमेल रखना है और इन्शादा वो दिन दूर नहीं फिर से इसके बैद जो हमारे और भी जो प्राल्म्स हैं 20 साल हो जाएगी औरे सिकीम फिर से एक बार स्टार्ट हो जाएगी